तो फ्रेंड कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। गाइस आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं आज के दिन का वर्ल्ड कप का दूसरा मुकाबला जो कि खेला जाएगा इंग्लैंड वर्सेस स्कॉटलैंड के बीच में, ठीक है। एक और मुकाबला इसके बाद खेला जाएगा, उसकी भी वीडियो आप लोगों को मेरे चैनल पे मिल जाएगी। तो चैनल को जो लोग सब्सक्राइब किए हैं आप लोगों को नोटिफिकेशन तो मिलती ही रहती है टाइम टू टाइम, क्योंकि वर्ल्ड कप के जितने मैचेस हो रहे हैं हम लोग सारे मैचेस कवर कर रहे हैं और बहुत अच्छी विनिंग भी हो रही है, ठीक है। तो इस वीडियो को आज हम लोग कवर करने वाले हैं, मतलब कि इस मैच को आज की वीडियो में कवर करने वाले हैं। बहुत अच्छा मैच हो सकता है इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से। तो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आप लोगों को बताता चलूँ कि ये मुकाबला आप लोगों को रात आठ बजे चार जून को अपने भारत टाइम अनुसार होता हुआ दिख जाएगा, जो कि किंगस्टन ओवल के ग्राउंड पे खेला जाएगा। अभी मैं आप लोगों को ग्राउंड रिकॉर्ड बता दूंगा, पिच रिपोर्ट बता दूंगा, बस वीडियो में आप लोग बने रहिए। तो सबसे पहले स्क्वाड डिटेलिंग से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पूरे स्क्वाड लिखा हुआ है इंग्लैंड टीम का। आप लोगों को एक एक खिलाड़ियों के बारे में मैं बोल के भी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा, स्क्रीनशॉट लेने के लिए तैयार रहिए। तो देखिए जॉस बटलर जो कि कैप्टन है टीम के, रिसेंट फॉर्म गजब का है और टी ट्वेंटी में पैंतीस की इनकी औसत है, तीन हज़ार पचास रन है एक सौ सोलह मैच में है। फिल साल्ट जो कि ये भी बहुत अच्छे फॉर्म में है, ओवरऑल तेईस मैच में छः सौ संतानवे रन है, चौंतीस की औसत है। इस साल का आईपीएल इन्हीं के नाम था। Will Jacks भी आईपीएल में गजब परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक सा है, तेरह मैच में दो सौ अड़तीस रन, चार विकेट भी इनके नाम में, पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं। जॉनी बेयरस्टो भी जब लास्ट के कुछ आईपीएल मैचेस बचे बचे थे तो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया। आपको वो केकेआर वाला चेज याद ही होगा भाई, जहां पे सैंतालीस बॉल में इन्होंने I think शतक मारा था। बहत्तर मैच में ओवरऑल पंद्रह सौ इकसठ रन है, तीस की औसत है। लियाम लिविंगस्टन एक हा, मतलब हार्ड हिटर बैट्समैन, चालीस मैच में छः सौ उन्नीस रन, इक्कीस की औसत है। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा तो नहीं देखने को मिल रहा है एज अ बैटर, क्योंकि बैटिंग से ज़्यादा उम्मीद है, लेकिन विकेट इन्होंने निकाली हुई है, ठीक है। हैरी ब्रुक बहुत खतरनाक बैट्समैन है, शतक भी अभी हालिया फिलहाल एक सौ छब्बीस देखने को मिल रहा है, पैंसठ देखने को मिल रहा है, छब्बीस की वैसे औसत है, इकतीस मैच में पाँच सौ बासठ रन है। मोइन अली ओवरऑल चौरासी मैच में ग्यारह सौ अंठावन रन है, अड़तालीस विकेट भी इनके नाम है। सैम करन इंपॉर्टेंट खिलाड़ी, आप लोगों को चार ओवर कंप्लीट बॉलिंग करने वाले हैं, छियालीस मैच में दो सौ साठ रन, उनचास विकेट भी इनके नाम है। क्रिस जॉर्डन उतना अच्छा तो फॉर्म देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन नब्बे मैच में अंठानवे विकेट टी ट्वेंटी I में इन्होंने निकाला हुआ है, बहुत एक्सपीरियंस वाले खिलाड़ी हैं। आदिल राशिद भी बहुत एक्सपीरियंस वाले खिलाड़ी हैं, जहां पे सौ टी ट्वेंटी I से ज़्यादा इन्होंने इंग्लैंड के लिए खेला है, एक सौ दस विकेट इनके नाम है। जोफ्रा आर्चर, इनकी वापसी हो रही है बहुत दिनों बाद, अभी पाकिस्तान के अगेंस्ट ही इनकी वापसी हुई है, जहां पे सत्रह मैच में ओवरऑल इक्कीस विकेट इनके नाम है। बेन डकेट का फॉर्म देखिएगा, क्योंकि अभी हालिया फिलहाल इन्होंने, हालिया फिलहाल भी बहुत दिन पहले की बात है, लगभग जनवरी फरवरी में ये टेस्ट क्रिकेट खेल रहे थे जब इंडिया में अपने आए थे। वहीं टी ट्वेंटी में बारह मैच में तीन सौ पंद्रह रन इकतीस की औसत है।
टॉम हार्टली का रिसेंट फॉर्म है, टी ट्वेंटी का इनका कोई स्टैट्स नहीं मिला था, मिलेगा तो मैं आपको telegram पे बताऊंगा। और रिच टोपली अच्छे खिलाड़ी हैं, छब्बीस मैच में ओवरऑल इकतीस विकेट इनके नाम है। बाकी मार्क वुड उनतीस मैच में सैंतालीस विकेट इनके नाम है। हालिया फॉर्म देखिएगा दो और चार, बाकी तीन मैच में विकेट लेस भी गए हैं। तो ये इंग्लैंड के पूरे खिलाड़ियों का लेखा जोखा था। बात करते हैं दूसरी जो कि स्कॉटलैंड की टीम रहने वाली है, स्क्वाड डिटेलिंग। जॉर्ज मुंशी जो कि इनके टीम के एक प्रॉपर बैटर खिलाड़ी हैं, फॉर्म ठीक ठाक सा है, ओवरऑल तीस की औसत है, टी ट्वेंटी में सड़सठ मैच में अट्ठारह सौ बयासी रन है। ओलिया हैरिस कोई खासा फॉर्म देखने को नहीं मिल रहा है और ओवरऑल रिकॉर्ड भी कोई खासा इंप्रेसिव नहीं है, मात्र उन्नीस की औसत है, पच्चीस मैच में जहाँ पे चार सौ बीस रन कर पाए, फोर ट्वेंटी। ब्रैंडन मैकमुलन की बात करते हैं, इनका भी कोई खासा फॉर्म देखने को नहीं मिल रहा है, नौ मैच में दो सौ तेईस रन है, सत्ताईस की औसत, एक विकेट इनके नाम है। रिकॉर्ड वैसे ओवरऑल अच्छा खासा है। रिची ब्रिंगटन उनतालीस हालिया फिलहाल ये कर के आ रहे हैं, वैसे कोई खासा फॉर्म देखने को नहीं मिल रहा है। नब्बे मैच में दो हज़ार बानवे रन, इकतीस की औसत है, अट्ठाईस विकेट भी इनके नाम है। मैथ्यू क्रॉस इस टीम के एक मतलब बहुत अच्छे ये प्रॉपर बैटर हैं, विकेट कीपर खिलाड़ी हैं, सत्तर मैच में ग्यारह सौ अस्सी रन है, तेईस की औसत है। माइकल लिस्क की बात करते हैं, फॉर्म ठीक ठाक सा है, साठ मैच में छः सौ उनसठ रन है, चालीस की औसत है। क्रिस ग्रिफ्स की बात करते हैं, उतना बेहतर कोई फॉर्म नहीं है, वहीं ओवरऑल पच्चीस मैच में सोलह विकेट इनके नाम है। मार्क वाट की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म डिसेंट सा है, तिरसठ मैच में ओवरऑल सतहत्तर विकेट इनके नाम है। हाँ, बात करते हैं, नीचे आते हैं ब्रैडविल की, और डिसेंट सा इनका भी फॉर्म है, सत्रह मैच में सत्रह विकेट इनके नाम है, right right arm fast medium bowling करते हैं। ब्रैडली कुरी की बात करते हैं और ठीक ठाक सा फॉर्म है, ग्यारह मैच में उन्नीस विकेट इनके नाम है। अगर फर्स्ट बॉल करे स्कॉटलैंड की टीम और अगर ये प्लेइंग इलेवन का हिस्सा रहेंगे तो इंपॉर्टेंट है। क्रिस सोल बहुत अच्छे फॉर्म में है, ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट इनके नाम है ओवरऑल। जैक जर्विस, इनका भी फॉर्म बहुत अच्छा है, तीन मैच में सात विकेट ओवरऑल इनके नाम है। माइकल जोन्स की बात करते हैं और ठीक ठाक सा फॉर्म है, छः मैच में एक सौ चौंतीस रन है। चार्ली टियर की बात करते हैं, एक सिक्सटी नाइन का इनका अच्छा परफॉर्मेंस है, बाकी तो टोटल फ्लॉप पारियाँ ही देखने को मिल रही है। इंटरनेशनल में चार मैच में सैंतालीस रन कर पाए मात्र। शेफन शरीफ आ, मतलब इस टीम के एक प्रमुख बॉलर है, लेकिन फॉर्म कोई खासा बेहतर नहीं है, छाछठ मैच में बहत्तर विकेट इनके नाम है। हेड टू हेड में दोनों टीम मतलब आज तक कोई मैच खेली नहीं है, जो कि देख के काफ़ी मतलब शॉकिंग लग रहा है मुझे। स्कॉटलैंड और इंग्लैंड की टीम पहली बार कोई हेड टू हेड का मुकाबला खेलने वाली है। पिच रिपोर्ट की बात करते हैं तो किंगस्टन ओवल ब्रिकटाउन बारबाडोस का ग्राउंड रहने वाला है। वैसे ये जो ग्राउंड रहता है ना, वैसे अच्छा कंडीशन रहता है, जहाँ पे बैटर आपको अच्छा खासा स्कोर करके दे सकते हैं। न्यू बॉल से स्टार्टिंग के ओवर में बॉलर भी आप लोगों को मतलब स्विंग वगैरह अच्छी मिलती है, तो अगर न्यू बॉल से बॉलर विकेट निकाल लेते हैं तो ठीक है, अदरवाइज फिर बैटर आप लोगों को गेम में आने वाले हैं। पिछले बारह मैच इस वेन्यू पे देखिएगा, सात मैच फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने और पाँच मैच चेजिंग साइड ने विन किया है। अपसेट हो सकता है इस मैच में, आपको ध्यान रखना है, क्योंकि ज़्यादातर अपसेट तो इंग्लैंड के साथ ही होता है और इन्हीं के पड़ोसी मुल्क जो कि स्कॉटलैंड, आयरलैंड और नीदरलैंड है, यही लोग इन लोगों के साथ गेम खेल लेते हैं। तो इंग्लैंड बारह मैच खेली इस ग्राउंड पे, छः मैच जीती, स्कॉटलैंड की टीम पहली बार खेलने वाली है।
रिसेंट कुछ मैच जो कि ओमान नामीबिया का आज ही खेला गया था, सुबह में सुपर ओवर हुआ है, जहां पे डेविड विज ने यार कमाल किया था। ओमान की टीम 109 बनाई, नामीबिया की टीम भी 109 बनाती है, 11 विकेट पेसर्स, 5 विकेट स्पिनर्स। उससे पहले वेस्ट इंडीज़ इंग्लैंड के दो, मतलब 2023 के मैचेस हैं, एक सौ इकहत्तर इंग्लैंड की टीम बनाती है, जो कि वेस्ट इंडीज़ की टीम चेज कर जाती है भाई, 10 विकेट पेसर्स, 6 विकेट स्पिनर्स। नीचे भी देखिएगा, यहाँ पे भी अच्छी खासी स्कोरिंग हुई है, यहाँ पे भी स्कोरिंग अच्छी खासी हुई है, यहाँ पे भी अच्छी खासी स्कोरिंग हुई है। और ज़्यादातर जो 90% जो विकटें होती हैं ना, वो जो तेज़ गति के बॉलर होती हैं उन्हीं के खाते में जाता है। तो आपके सामने लिखा हुआ, आप देखना चाहो देख सकते हो। अच्छा, वेन्यू पे इंग्लैंड के खिलाड़ियों ने, कुछ खिलाड़ियों ने खेला हुआ है, तो बटलर 19 की औसत है, 6 मैच में 118 रन है। आ, बाकी फिल साल्ट 4 मैच में 100 रन है, लगभग 25 की औसत होगी। Will Jacks एक मैच में 17 रन है, लियम लिविंगस्टन 4 मैच में 60 रन, 4 विकेट भी इनके नाम है। हैरी ब्रुक 2 मैच में 11 रन है, मोइन अली 7 मैच में 116 रन, 5 विकेट इनके नाम है। सैम करन एक ही मैच खेले हैं, 13 रन जहां पे इन्होंने किया है। क्रिस जॉर्डन 5 मैच में 4 विकेट है, आदिल राशिद 6 में 9 विकेट है, बेन डकट एक मैच में 14 रन है, रीस टोपली 4 मैच में तीन, आ, तीन विकेट है, ठीक है। स्कॉटलैंड के किसी खिलाड़ी ने खेला नहीं है तो उनका डाटा तो नहीं देखने को मिलेगा। अब मेरे ख्याल से जो पॉसिबल प्लेइंग 11 हो सकती है, Jos Buttler Phil Salt open कर सकते हैं, Will Jacks one down खेलेंगे। बाकी आपके सामने लिखा हुआ, आप चाहो तो देख सकते हो इंग्लैंड की, ठीक है। स्कॉटलैंड के भी आपके सामने लिख दिया हूँ, आप चाहो तो इनका भी देख सकते हो। बाकी प्लेइंग 11 आएगी तो हम लोगों को एग्जैक्ट पता चल ही जाएगी। फिलहाल जो हम लोग टीम बनाएंगे वो इसी प्लेइंग 11 के बेस पे बनाने वाले हैं, जो कि मेरे ख्याल से मेरी संभावित 11 रहने वाली है आज के मैच में। स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन से, जहाँ पे बटलर फिल साल्ट सबसे सेफ पिक है, आप लोगों को दोनों को टीम में लेकर चलना है। वैसे देखो 90% चांसेस तो इंग्लैंड की टीम ही रखती है कि मैच को विन करे, लेकिन कहीं अपसेट हो जाता है तो स्कॉटलैंड की तरफ से भी आप लोगों को कुछ खिलाड़ी जो कि मैंने वीडियो में बताए हैं इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बाकी अच्छा, telegram के चैनल पे आ जाना, जो भी टीम होगी ना टॉस के बाद वो आपको यहाँ पे फाइनल टीम मिलेगी, जिसका कि लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में मैंने दिया हुआ है। लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से Cric2580 लिख करके सर्च करके भी आप लोग मुझे यहाँ पे ज़रूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। मैथ्यू क्रॉस एक अच्छे खिलाड़ी हैं, अगर स्कॉटलैंड की टीम विन करेगी तो इनका हाथ हो सकता है उस मैच में। तो यहाँ पे आप चाहो तो जीएल में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं सजेस्ट करूँगा। बैटिंग से Will Jacks को ले लीजिए, अच्छे खिलाड़ी हैं। बाकी जॉनी बेस्टो को लेके चल रहा हूँ, इंग्लैंड के टॉप 4 लेके चलूँगा। बाकी थोड़ा इनके बॉलर्स को मैं अपनी टीम में कवर कर लूँ, जैसे कि आर्चर, आदिल राशिद, मार्कवुड हो गए, और यहाँ से सैम करन मुझको लगता है कि 4 ओवर कंप्लीट करने वाले। उसके बाद देखो मोइन अली, लियम लिविंगस्टन खेलेंगे तो दोनों आपस में ओवर डिवाइड करेंगे। तो ये जो पहले 8 खिलाड़ी है ना इंग्लैंड की तरफ से, अगर देखो इंग्लैंड की टीम फर्स्ट इनिंग में बैट करेगी तो ये टॉप 4 लेके चलूँगा, अदरवाइज फिर मैं जॉनी बेस्टो को ड्रॉप कर दूंगा अगर चेजिंग आती है इंग्लैंड की तो, ठीक है। कि अगर मान लो चेजिंग के वक्त पे 4 नंबर पे बैटिंग ना आए तो इनके जगह पे एक्स्ट्रा मैं खिलाड़ी ले सकता हूँ। और बॉलिंग सेक्शन से देखो मोइन अली, लियम लिविंगस्टन हो सकता है दोनों मिलके आप लोगों को कुछ ओवर की बॉलिंग करें, जहाँ पे विकेट निकाल लेंगे, और अगर हम लोग अपनी टीम में नहीं रखेंगे तो दिक्कत हो सकता है। लेकिन फिलहाल मैं इन दोनों को ड्रॉप करके माइकल लिस्क को अपनी टीम में ट्राई कर रहा हूँ। अब देखो ये मैच थोड़ा सा टॉस पे डिपेंड करने वाला है। सपोज मान लो ना अगर स्कॉटलैंड की टीम फर्स्ट बॉल करती है तो शाफन शारिफ डेथ में बॉलिंग करेंगे तो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। बाकी ब्रैड will वगैरह ये सब इंपॉर्टेंट हो सकते हैं स्कॉटलैंड की तरफ से। फिलहाल देखो मोइन अली लियम को ही चलो ले लेते हैं, दस एक का कॉम्बो बना लेते हैं, क्या करते हैं। बाकी जॉर्ज मुंशी इस टीम के तरफ से, स्कॉटलैंड की टीम की तरफ से एक प्रमुख बैटर हैं, लेकिन सामने वाली बॉलिंग स्ट्रांग रहने वाली है तो प्रिडिक्ट करना मुश्किल है, चलेंगे ना चलेंगे। तो जॉस बटलर कैप्टन रहने वाले हैं, वाइस कैप्टनसी मैंने जोफ्रा आर्चर को दी हुई है। अभी तक जितने भी ऐसे मैचेस हो रहे हैं ना जहाँ पे एक टीम बहुत स्ट्रांग है, एक टीम बहुत वीक है, वहाँ पे मैं एक बैटर और एक बॉलर को ही कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे के चल रहा हूँ, ठीक है। और बहुत अच्छा अपना प्रॉफिट भी हो रहा है फिलहाल तो। तो टीम का प्रीव्यू कुछ इस प्रकार का देखने को मिल रहा है। बटलर कैप्टन है, वाइस कैप्टन आर्चर है। बाकी थोड़ा सा टॉस पे डिसीजन डिपेंड करेगा, जैसे कि लियम लिविंगस्टन और मोइन अली को लेना है या फिर एक दो एक्स्ट्रा खिलाड़ी बनाना बढ़ाना है यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन सेक्शन से स्कॉटलैंड के। तो थोड़ा सा कुछ डिसीजन है जो कि टॉस के बाद हम लोग लिए ले पाएंगे, तो उसके लिए आप लोग telegram पे रहना। तो डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में जैसा मैंने कहा लिंक होगा, पहले लिंक से आना तो सही जगह पे आओगे। वर्क ना करे तो तब आप Cric2580 लिख करके अपने telegram चैनल पे ही सर्च करके मुझे यहाँ पे ज्वाइन कर लेना। बाकी कमेंट करना वीडियो कैसी लगी। तो मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक।